नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा रचित भिखारिन कहानी के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ के सारांश को देखा था तथा वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखा था और इस पाठ में हम लोग, इस वीडियो में हम लोग जो है इस पाठ के लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं भाषा बोध के प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को ना देरी करते हुए पाठ के प्रश्न उत्तर को देखना शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम लघुत्तरीय प्रश्न आ रहा है आपके सामने। देखिए पहला प्रश्न जो है कि मंदिर में कैसे लोग आते हैं? उत्तर देखिए, मंदिर में सहृदय और श्रद्धालु लोग आते हैं, यानी जिनके हृदय में दया है, ईश्वर के प्रति श्रद्धा है, वैसे लोग आते हैं। दूसरा प्रश्न, अंधी को बच्चा कितने वर्ष पहले मिला? उत्तर देखिए, अंधी को बच्चा पांच वर्ष पहले मिला। तीसरा प्रश्न, पैसे मांगने पर सेठ ने अंधी को गुस्से में क्या कहा? तो पैसे मांगने पर सेठ ने पहले तो इनकार कर दिया और फिर गुस्से में अंधी को धमकाते हुए कहा, जाती है या नौकर को बुलवाऊं। तो इस तरीके से जो है सेठ जो है वो भिखारिन का अपमान करता है, उसे गलत बात कहता है। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, अंधी को किस शब्द ने बेचैन कर दिया? उत्तर, अंधी को ममता शब्द ने बेचैन कर दिया। पांचवा प्रश्न, अंधी मां से अंधी मां से मिलने के कितने दिन बाद मोहन स्वस्थ हुआ? उत्तर, अंधी मां से मिलने के 10-15 दिनों में मोहन पूरी तरह ठीक हो गया। मोहन जब बीमार होता है और उसकी इलाज के लिए अंधी भिखारिन जो है इधर उधर खोजती है, ढूंढती है पैसे, लेकिन नहीं मिलता है, तब वह सेठ के पास जाती है और सेठ सहायता करने से इनकार कर देता है। परंतु जब सेठ को पता चलता है कि यह उसका ही खोया हुआ बालक है, तो वह उसका इलाज कराता है और बच्चा जो है वो अंधी भिखारिन को ढूंढता है। और जब अंधी भिखारिन से बच्चे की मुलाकात होती है तो उसके 10-15 दिनों बाद वह ठीक हो जाता है। छठा नंबर प्रश्न, जिसमें कहा गया है कि कौन, ये निम्नलिखित पंक्तियां कौन किससे कह रहा है, ये आपको बताना है। तो देखिए पहले पंक्ति, कैसी जमा पूंजी कैसे रुपए। उत्तर, यह पंक्ति किसने कही है? सेठ जी ने अंधी भिखारिन से। दूसरा प्रश्न, अच्छा भगवान तुम्हें बहुत दे, ये पंक्ति किसने कही है? यह पंक्ति अंधी भिखारिन ने सेठ जी से कही है। तीसरा प्रश्न देखिए, इसमें तुम्हारी धरोहर है तुम्हारे रुपए, मेरा वह अपराध। तो ये पंक्ति जो है वो सेठ जी ने अंधी भिखारिन से कही है। आइए हम बोधमूलक प्रश्नों को देखते हैं।
पहला बोधमूलक प्रश्न कि काशी सेठ के बारे में लोग क्या जानते थे? तो देखिए उत्तर, काशी सेठ यानी कि जिनका नाम सेठ बनारसी दास है, वो काशी में बहुत ही प्रसिद्ध थे और सम्मानित व्यक्ति थे, लोग उनका सम्मान करते थे। लोगों के अनुसार वे बहुत बड़े देशभक्त थे, धर्मात्मा थे। नगर के जो सैकड़ों भिखारी भी सेठ जी के पास अपना धन जमा रखते थे, क्योंकि सभी को उन पर काफी विश्वास था और वे बहुत ही सम्मानित व्यक्ति थे, तो लोग उनके पास अपने पैसे जो है वो जमा रखते थे। दूसरा प्रश्न देखिए, अंधी भिखारिन से पैसे लेकर उसके साथ क्या व्यवहार किया गया? तो देखिए उत्तर, अंधी भिखारिन से पैसे लेकर उसके साथ सेठ ने बहुत ही बुरा बर्ताव किया। पहले तो सेठ और मुनीम जो है उसे पहचानने से ही इनकार कर दिए। इसके बाद उसका अपमान करते हुए उसे कोठी से बाहर निकल जाने के लिए उन्होंने पूर्ण रूप से उसे विवश कर दिया, यानी कि मजबूर कर दिया। तीसरा प्रश्न देखते हैं, अंधी ने ठहाका क्यों लगाया? ठहाका यानी जोर जोर से हंसना जिसे हम कहते हैं। तो देखिए, अंधी का ठहाका जो है वो सेठ बनारसी दास पर एक व्यंग है। जिस बच्चे को बचाने के लिए अंधी जो है वो दर दर भटक रही थी, ठोकरें खा रही थी, जैसे ही सेठ को ये ज्ञात हुआ कि ये तो उसी का खोया हुआ बच्चा है, तो उसे बचाने के लिए वो हर संभव प्रयास में जुट गया। इसके पहले जब तक वो ये जानता था कि ये अंधी का बच्चा है उसकी सहायता नहीं करता है, परंतु जैसे ये जान जाता है कि ये बच्चा तो उसका खुद का खोया हुआ बच्चा है, तो उसे बचाने के लिए हर प्रयास में जुट जाता है। तो समाज और सेठ की ये जो विडंबना है, ये जो बहुत ही दुष् दुर्व्यवहार है, इसी पर अंधी जो है वो ठहाका लगाकर जोर जोर से हंसने लगती है। आइए चौथे प्रश्न को देखते हैं, सेठ और भिखारिन में किसे महान कहा जा सकता है और क्यों? जाहिर सी बात है, देखिए सेठ और भिखारिन में निश्चित तौर पर भिखारिन को ही महान कहा जा सकता है, क्योंकि भिखारिन जो है वो आर्थिक रूप से दरिद्र है, गरीब है, परंतु फिर भी उसके हृदय में जो है वो मानवता के प्रति गहरी आस्था है, प्रेम है, लोगों के प्रति प्रेम है। जबकि जो सेठ बनारसी दास है वो केवल दिखावटी धर्मात्मा है, केवल दिखावे के धर्मात्मा है, बल्कि वास्तव में वे क्या करते हैं, गरीबों के जो धन है उसको हजम कर जाते हैं। एक तरीके से वे लालची है, अहंकारी है, दगाबाज है, स्वार्थी है। तो वहीं पर जो अंधी भिखारिन है वो सहृदयी है, दयालु है, उसके हृदय में मानवीय गुण भरे पड़े हुए हैं, प्रेम भरा हुआ। वो अंधी होते हुए भी एक पाए हुए बच्चे का पालन पोषण करती है। तो ये सारे मानवीय गुण महान है, जो उस मानवीय गुण है जो उसे एक महान स्त्री बना देते हैं, महान औरत बना देते हैं। आइए इस पाठ छठे प्रश्न को देखते हैं कि इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है। तो देखिए, भिखारिन कहानी में कहानी जो है वो मानवीय गुणों के प्रसार का संदेश देती है।
निम्न दलित और आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग में भी गहरी मानवता, निस्वार्थता की भावना व्याप्त होती है। यह कहानी हमें यह बताती है कि उच्च मानवीय आदर्श जैसे निस्वार्थ प्रेम, दया, करुणा, आत्मीयता, ईमानदारी, परोपकार, ये झोपड़ी में भी पलते हैं, यानी गरीब लोगों में भी ये भावना पाई जाती है। अक्सर हमारा मानना होता है कि ये सारे उच्च गुण जो है वो अमीर लोगों में ही पाए जाते हैं, अमीर लोग ही दान, दया, धर्म करते हैं, लेकिन ये सत्य नहीं है। गरीब लोगों में भी प्रेम, दया, करुणा और निस्वार्थ की भावना पाई जाती है, जिसको कि अंधी भिखारिन के माध्यम से कवि गुरु ने हमें दिखलाया है। आइए अब इस पाठ से संबंधित हम भाषा बोध के प्रश्न को देखते हैं। हमारा लघुत्तरीय और बोधमूलक प्रश्न खत्म हो चुका है, अब हम भाषा बोध के प्रश्न को देखेंगे। तो देखिए, निम्न शब्दों में से तत्सम और तद्भव शब्दों को अलग कीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक जगह तत्सम लिख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें इन शब्दों में से तत्सम और तद्भव को अलग करना है, तत्सम और तद्भव, ठीक है। तो तत्सम में देखिए सबसे पहला शब्द ही जो है तत्सम है, सहृदय, ठीक है। उसके बाद तत्सम शब्द में दूसरा जो शब्द है आप मिथ्या। इसके बाद का जो शब्द है वो है आपका आ, याचना। इसके बाद आपका दृष्टि। उसके बाद का जो शब्द है वो है नेत्र। ये सारे मैं आपको तत्सम शब्द बता रही हूँ। अगर तद्भव शब्द की बात करें तो आप इसमें लिख सकते हैं हाथ, के बाद कोशिश और बच्चा, चाप। इसके अलावा आप लिख सकते हैं बुढ़िया और आंसू, ठीक है। और नेत्र के बाद कौन से बचे रह गए, वस्तु और वस्त्र। जी हाँ, वस्तु भी आपका तत्सम शब्द में आएगा और एक मैं इधर लिख दे रही हूँ वस्त्र, ठीक है। ये सारे आपके तत्सम शब्द हैं जो संस्कृत के, जो कि तो हिंदी में आ गए हैं, और ये तद्भव शब्द है जिनका स्वरूप बदल कर हिंदी में आया है, ठीक है। तो ये आपका हो गया पहला वाला। दूसरा शब्द देखिए, जिन शब्दों का प्रयोग किसी संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उसे हम सर्वनाम कहते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में सर्वनाम शब्द को रेखांकित कीजिए, यानी कि यहाँ पर जो दिया गया है उसमें हम ये जो सर्वनाम शब्द है उसको रेखांकित करना है। तो देखिए पहला प्रश्न, उसकी गोद में एक बच्चा देखा वह रो रहा था। तो इसमें कौन से शब्द सर्वनाम होंगे? पहला होगा उसकी और दूसरा होगा वह। ठीक है, दूसरा ख नंबर, मेरे रुपए तो हजम कर गए, अब क्या मेरा बच्चा भी मुझसे छीनोगे? तो इसके अंदर पहला शब्द कौन सा सर्वनाम है? मेरे। ठीक है, और इसके बाद मेरा और तीसरा शब्द है मुझसे। ये तीनों जिन शब्दों को मैं रेखांकित कर रही हूँ ये सर्वनाम शब्द है, क्योंकि कहा गया है कि आप सर्वनाम शब्दों को रेखांकित करें। ग नंबर प्रश्न देखिए, ग नंबर प्रश्न में मैं उसको अपने हाथ से नहीं जाने दूंगी। तो इसमें कौन सा शब्द है? मैं है, उसको है, ठीक है, और अपने, ये तीनों ही शब्द जो है सर्वनाम के हैं। घ नंबर, तुम्हारे जाने से वह बच जाएगा। यहाँ पर जो शब्द है वो है तुम्हारे और वह। ये यहाँ पर जिन शब्दों को रेखांकित किया गया है वो सारे शब्द क्या है? सर्वनाम शब्द है। आइए तीन नंबर प्रश्नों को देखते हैं। माफ कीजिएगा, थोड़ी सी सर्दी जैसी हो गई है। और ठीक है, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए। तो यहाँ पर हमें समास विग्रह करना है और समास का नाम लिखना है। तो पहले आ, मन ही मन, इसका हम समास विग्रह करेंगे। क्या होगा? मन ही मन में। कौन सा समास है ये आपका? अव्ययी भाव, अव्ययी भाव समास। फिर थोड़ा बहुत, थोड़ा और बहुत। यहाँ पे मैं जो है वो केवल आपको पाठ से आधारित जो भाषा बोध है केवल उसे हल करके बता रही हूँ, व्याकरणिक नियमों को आपको नहीं बता रही हूँ। परंतु याद रखिए व्याकरणिक नियम जानना बहुत आवश्यक है। यदि आप व्याकरणिक नियम नहीं जानेंगे तो आप कभी भी सही तरीके से चीज़ों को सीख नहीं पाएंगे। तो सही तरीके से इस चीज़ों को सीखने के लिए व्याकरणिक नियमों को जानना बहुत आवश्यक है। तो आपका यहाँ पर थोड़ा और बहुत द्वंद्व समास। के बाद हमारा तीसरा शब्द है देशभक्त। तो इसका क्या होगा? देश का भक्त। कौन सा समास है ये आपका? तत्पुरुष समास।
तत्पुरुष समास। और इसके बाद चौथा हमारा है धर्मात्मा। धर्मात्मा का धार्मिक है जो आत्मा, ठीक है, धर्मात्मा यानी धर्मात्मा का समास विग्रह क्या है? धार्मिक है जो आत्मा। कौन सा समास है आपका? कर्मधारय, कर्म धारय धारय, ठीक है, समास लिख लीजिएगा आप लोग। खून पसीना, खून पसीना का खून और पसीना, खून और पसीना, कौन से समास है यहाँ पर आपके लिए है? यहाँ पर द्वंद्व समास, ठीक। चलिए चौथे नंबर को देखते हैं जो कि हमारा आखिरी भी है। जो अक्षर या अक्षर समूह शब्दों के अंत में लगाए जाते हैं उसे हम प्रत्यय कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। यहाँ पर ये पाठ से आधारित थोड़ा सा व्याकरणिक बतलाया गया है, वो चीजें हैं, इसको विस्तार रूप में जानने की आवश्यकता है, तभी आप इसे पूरी तरह कर सकते हैं, अन्यथा करना बहुत मुश्किल है। तो कुछ शब्द है, देखिए सबसे पहले है नम, नम्रता। नम्रता में मूल शब्द क्या है? नम्र। और हमारा प्रत्यय कौन सा है? प्रत्यय है हमारा ता प्रत्यय। कौन सा? ठीक है, ता प्रत्यय। इसके बाद है बुढ़िया। बुढ़िया में आपका जो है वो है बूढ़ा, और प्रत्यय कौन सा है? ईया, ठीक है। इसी तरीके से नगदी, नगदी का नगद, और प्रत्यय कौन सा है? ई। भिखारिन में भीख, और कौन सा प्रत्यय है? आर्यन। श्रद्धालु, श्रद्धालु में, श्रद्धालु में आपका श्रद्धा, और कौन सा प्रत्यय है? लू। चिंतित के अंदर आपका, चिंतित में आपका चिंता, चिंता, प्रत्यय कौन सा है आपका? इत, ठीक है। और इसके बाद धनी, धनी में आपका है धन, प्रत्यय कौन सा है? ई। भिखारी में भीख, और प्रत्यय कौन सा है? आरी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये पूरा जो है वो भाषा बोध पूरा कर लिया है। इसके अंदर हम लोगों ने जो जो प्रश्न दिए गए थे उन सभी को हम लोगों ने हल कर लिया है। हमने इस पाठ के लघुत्तरीय प्रश्नों को भी कर लिया, बोधमूलक प्रश्नों को भी कर लिया है और भाषा बोध के प्रश्नों को भी कर लिया है। तो आशा है कि आपके लिए यह वीडियो जो है वो बहुत ही उपयोगी होगी और आपको अच्छी लगी होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।